A very good afternoon to all of you दोस्तों, स्वागत है आप सभी का YT Education में। दोस्तों, जिस तरह से आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से GK, GS, current affair topic important होते हैं, उसी तरह ये टॉपिक भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे static gk के टॉपिक को लेकर, जो कि हर दिन आपको दोपहर में दिए जा रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, ये दोपहर का जो टॉपिक है static gk का, हर वो क्षेत्र से उठाकर, हर एक एरिया से उठाकर आपको दिए जा रहे हैं, ताकि वहाँ से क्वेश्चन बनते हों और आते भी हैं एग्जाम में। हम आज बात करेंगे brand ambassadors की लिस्ट के बारे में। जी हाँ दोस्तों, brand ambassador का जो लिस्ट है वो आपके जनवरी 2020 से लेकर मार्च के 2020 तक का यहाँ पे अपडेट किया है और मात्र यहाँ पे 25 क्वेश्चन ही लेकर आया हूँ, क्योंकि अगर आपको वीडियोस ये सारे अच्छे लगते हैं तो लाइक्स और शेयर कीजिए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस आपके लिए ऐसे ला सके हम लोग। ठीक है, वीडियो अगर पसंद आएंगे तो हम लोग जरूर लेके आएंगे इससे रिलेटेड, और कोई भी कमियां अगर आपको लगती है तो आप लोग कमेंट करके हमें सजेस्ट भी कर सकते हैं, उस चीज़ में सुधार जरूर किया जाएगा। तो शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो का। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा बेल आइकन को दबा के, ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से आपको जा सके। दूसरी चीज़ है दोस्तों यहाँ पे कि इसका अगर पीडीएफ चाहिए तो आप टेलीग्राम पे जाएं। टेलीग्राम एक एप्लीकेशन है और उसको डाउनलोड कर सकते हैं आप लोग प्ले स्टोर से। वहाँ पे जाके आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं YT Education को सर्च करके, ताकि आपको सारे पीडीएफ जो है वहाँ पे आपको शेयर किया जा सके। ओके, चलिए दोस्तों, अब मैं उन प्रश्नों पे लेकर चलता हूं जो कि आपसे पूछे जाएंगे। टॉप 25 क्वेश्चन यहाँ के। पहला क्वेश्चन है कि who appointed as the brand ambassador of IDFC First Bank. दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपसे पूछूंगा कि what is the full form of IDFC First Bank. जी हाँ, तो आप लोग यहाँ पे अगर आंसर करेंगे इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फाइनेंशियल कंपनी, तो आपके उत्तर बिल्कुल सही है, क्योंकि ये फुल फॉर्म एग्जाम में पूछे गए हैं बहुत बार और हो सकता है कि पूछा भी जाए। तो industrial development financial company first bank इसका नाम है, ठीक है, याद रखिएगा। और इसके जो brand ambassador बनाए गए हैं वो हैं, जी हाँ, मिस्टर अमिताभ बच्चन। जी हाँ, बॉलीवुड के सुपरस्टार हैं ये, और ये हैं इसके brand ambassador इस साल के, ठीक है, ध्यान रखिएगा। ओके, अगला क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पे, who appointed as the brand ambassador of Puma. दोस्तों प्यूमा जो एक कंपनी है जो कि आपके रिटेल में भी है, इनफैक्ट आपके शूज बनाती है, जी हाँ, शूज के रिटेल में है, और इनफैक्ट टी शर्ट्स भी बनाती है, ठीक है, स्पोर्ट्स के जितने भी चीज़ें हैं वो सारी चीज़ें ये बनाती है कंपनी, ठीक है। अब यहाँ पे इनके brand ambassador कौन नियुक्त किए गए हैं, तो आंसर कीजिएगा it's a MC Mary Kom and the Kareena Kapoor. Kareena Kapoor actually already पहले से ही यहाँ पे इसके brand ambassador थी, और अब यहाँ पे इस साल इनको भी ऐड किया गया है मिस M C M Mary Kom. जी हाँ, आप इनको जानते होंगे बहुत ही अच्छी तरीके से। मैरी कॉम, जी हाँ, कुश्ती में सबसे अव्वल दर्जे की ये कुश्तीबाज हैं महिलाओं के क्षेत्र में, ठीक है, ये आप नोट कर लीजिएगा। भारत के लिए गोल्ड मेडल भी लेकर आ चुकी हैं ये। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, who appointed as the brand ambassador of Realme. दोस्तों रियलमी जो है अभी मोबाइल की दुनिया का अभी सबसे बेहतरीन कह सकते हैं, सबसे ज़्यादा बिजनेस करने वाला इंडिया में कंपनी बना हुआ है रियलमी, ठीक है। अगर देखा जाए तो रेडमी को भी पीछे छोड़ चुका है ये अपनी बिजनेस में, मोबाइल कंपनीज के बिजनेस में। तो इसके brand ambassador कौन बनाए गए हैं? बिल्कुल, अगर आप उत्तर कर रहे हैं दोस्तों यहाँ पे देखिए, आप लोगों से मैं इतना एक रिक्वेस्ट करूंगा कि आंसर अगर आपको पता है तो आप लोग भी नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा आंसर कि इसके brand ambassador कौन है, ठीक है, तो जरूर आंसर कीजिएगा। जैसे मान लीजिए अगर मैं क्वेश्चन पूछूं कि who is the brand ambassador of Realme, तो आप रियलमी लिखकर उसके brand ambassador का नाम भी लिख सकते हैं। ओके, इतना कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा, तो मुझे भी अच्छा लगेगा, ताकि मेरी मेहनत जो है आप तक पहुंच रही है। इससे अच्छी बात और क्या हो सकती है। आंसर है दोस्तों यहाँ पे मिस्टर सलमान खान, बॉलीवुड के ये भी एक सुपरस्टार हैं, जी हाँ, और इन्होंने brand ambassador बनाया गया है इनको किसके, तो रियलमी फ़ोन के लिए। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट दोस्तों, who appointed as the brand ambassador of the Tata Power. Tata Power एक कंपनी है दोस्तों, जी हाँ, किसकी, तो आप याद रखिएगा टाटा की, जी हाँ, टाटा की कंपनी है टाटा पावर, है ना, इट्स अ टाटा पावर, ठीक है। अब इसके लिए brand ambassador किसे नियुक्त किया गया है? बिल्कुल, अगर आप उत्तर कर रहे हैं दोस्तों यहाँ पे शार्दुल ठाकुर, नोट कर लीजिएगा ये और स्टार मार्क लगा लीजिएगा, यहाँ से हो सकता है कि ये क्वेश्चन बन सके आपके एग्जाम में भी, ठीक है। शार्दुल ठाकुर नोट कर लीजिएगा, आंसर हमारा शार्दुल ठाकुर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पे, who appointed as the brand ambassador UN environment programme for the migratory species. एक क्वेश्चन यहाँ से इन्वायरमेंट से अगर क्वेश्चन आया हुआ है तो मैं आपसे क्वेश्चन अलग से पूछूंगा यहाँ पे दोस्तों कि बताएं कि अर्थ डे किस दिन मनाया जाता है। बिल्कुल, अगर आप उत्तर कर रहे हैं दोस्तों यहाँ पे 22 अप्रैल, यानी कि कल ही इसको सेलिब्रेट किया गया है अर्थ डे, ठीक है, ध्यान रखिएगा। 50वीं इसकी वर्षगांठ मनाई गई थी, ठीक है, ये भी आप याद याद रखिएगा। तो दोस्तों यहाँ पे यूएन ने यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम के लिए यहाँ पे माइग्रेटरी स्पीसीज के लिए brand ambassador बनाया गया है रणदीप हुड्डा को, ठीक है। रणदीप हुड्डा आप लोग जानते होंगे, ठीक है, और ये बॉलीवुड के एक एक्टर भी हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों यहाँ पे, who invited IOA to be Indian team's goodwill ambassador. देखिएगा क्वेश्चन समझने की कोशिश कीजिएगा। जी हाँ, यहाँ पे इंडियन टीम की तरफ से गुडविल एम्बेसडर बना के इनवाइट किया गया है दोस्तों, कहाँ पे, तो टोक्यो ओलंपिक में। कौन से वो प्लेयर हैं?
बिल्कुल याद रखिएगा, आंसर हमारा होगा दोस्तों मिस्टर सौरभ गांगुली, जो कि भारतीय क्रिकेट टीम के ये जो पूर्व कप्तान भी रह चुके हैं, ठीक है, सौरभ गांगुली, और अभी बीसीसीआई के अध्यक्ष पैनल में भी है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है दोस्तों यहाँ पे कि who appointed as the brand ambassador for the Washington Apple. Washington Apple का यहाँ पे brand ambassador किसे नियुक्त किया गया है? बिल्कुल अगर आप उत्तर कर रहे हैं यहाँ पे दोस्तों Disha Patani and the chef Sanjeev Kumar, note कर लीजिएगा, मास्टर शेफ संजीव कुमार को तो आप लोग देखे होंगे टीवी पे, ठीक है, और ये दिशा पाटनी, ये दोनों ही नाम याद रखिएगा, इन दोनों को बनाया गया है वॉशिंगटन एप्पल्स के लिए। जी हाँ, एप्पल्स जो है मोबाइल कंपनी की सबसे बड़ी कंपनी है अगर देखा जाए अमेरिका की, ठीक है, तो यहाँ इनके लिए इनको brand ambassador नियुक्त किया गया है। Next, who appointed as the brand ambassador of National Anti Doping Agency. जी हाँ, brand ambassador किसे नियुक्त किया गया है दोस्तों नेडा के लिए? जल्दी से बताइएगा। It's a National Anti Doping Agency, इसका फुल फॉर्म भी एग्जाम में पूछता है, ठीक है, नाडा का, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, स्टार मार्क भी यहाँ पे आप लगा सकते हैं इस क्वेश्चन के साथ। बिल्कुल आंसर कीजिएगा दोस्तों, it's a Sunil Shetty. Sunil Shetty भी यहाँ पे बॉलीवुड के एक सुपरस्टार रह चुके हैं, ठीक है, तो ये इनको नियुक्त किया गया है दोस्तों नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी के brand ambassador के रूप में। ओके, चलिए नेक्स्ट है यहाँ पे who appointed as the brand ambassador for the Reebok. तो दोस्तों रीबॉक भी एक कंपनी है जो कि आपके लिए जूते का निर्माण करती है, इनफैक्ट आपको टी शर्ट्स वगैरह भी बनाती है, यानी कि देखा जाए तो कस्टम में भी इसका है यहाँ पे, ठीक है। और इसके brand ambassador कौन बनाए गए हैं? जी हाँ, बिल्कुल बिल्कुल बहुत सही उत्तर आ रहा है। अगर आप उत्तर कर रहे हैं Katrina Kaif is the right answer, note कर लेंगे, कटरीना कैफ जो है इसके brand ambassador बनाई गई हैं। नेक्स्ट दोस्तों, who appointed as the brand ambassador pro kabaddi team Patna Pirates appointed as. तो यहाँ पे दोस्तों किसको अपॉइंट किया गया है pro kabaddi team Patna Pirates के लिए? जी हाँ, पटना पायरेट्स के लिए brand ambassador किसे नियुक्त किया गया है, ये सिंपल सा क्वेश्चन पूछा गया है, जल्दी से आंसर करेंगे आप लोग। बिल्कुल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखिएगा दोस्तों यहाँ पे। जी हाँ, आंसर कीजिएगा Neetu Chandra is the right answer, star mark लगा लीजिएगा। नीतू नीतू चंद्रा को यहाँ पे बनाया गया है पटना पायरेट्स का, जी हाँ, brand ambassador. Next, who appointed as the brand ambassador of Bharat Pay. दोस्तों भारत पे के लिए किसे brand ambassador नियुक्त किया गया है? तो भारत पे है क्या ये जान लीजिए पहले आप लोग। जैसे कि आप लोग अपने मोबाइल में वगैरह में फ़ोन पे यूज़ करते होगे। फ़ोन पे क्या है ये भी जान लीजिए। तो ये क्या डिजिटल पेमेंट करने का एक तरीका है। जी हाँ, आप अपने मोबाइल से ही किसी दूसरे के खाते में सीधे अपने पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं या फिर अपने खाते में किसी से भी पैसे मंगा सकते हैं। ये काम है डिजिटल इंडिया का, डिजिटल मनी ट्रांसफ़र का, जिसमें कि फ़ोन पे है, गूगल पे है, है ना, गूगल पे है, वैसे ही यहाँ पे भारत पे है, ठीक है। और ये इसको सपोर्ट करता है इंडिया गवर्नमेंट, ठीक है। भारत पे को कौन सपोर्ट करता है? तो इंडियन गवर्नमेंट करती है, जिसके brand ambassador कौन बनाए गए हैं? बिल्कुल याद रखिएगा दोस्तों, ये सलमान खान को बनाया गया है, जो कि यहाँ बॉलीवुड के एक सुपरस्टार हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पे कि who appointed as the brand ambassador of the TAFE, यानी कि टैफे क्या है यहाँ पे, तो याद रखिएगा tractor and the farm equipment limited company है ये। जी हाँ, टैफे लिमिटेड की brand ambassador किसे नियुक्त किया गया है, जिसका फुल फॉर्म क्या है? तो tractors and the farm equipment, जी हाँ इक्विपमेंट, इसके जो brand ambassador बनाए गए हैं दोस्तों वो कौन है? बिल्कुल याद रखिएगा ये हैं मिस्टर अक्षय कुमार, जो कि भारतीय बॉलीवुड के ही एक सुपरस्टार ये भी हैं, अक्षय कुमार। अगला क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पे कि who appointed as the brand ambassador for the Indian Terrain, note कर लीजिए इंडियन ट्रेन, ये कंपनी है दोस्तों, ठीक है। इंडियन ट्रेन जो है ये कंपनी है जिसके की ब्रांड कंपनी है एक टी शर्ट्स की, ठीक है। तो इसके लिए कौन बनाया है गया है यहाँ पे brand ambassador इंडियन ट्रेन के लिए? बिल्कुल याद रखिएगा दोस्तों ये है एम एस धोनी, नोट कर लीजिएगा, महेंद्र सिंह धोनी को बनाया गया है, जो कि भारतीय क्रिकेट टीम के ये पूर्व कप्तान रह चुके हैं, ठीक है। अभी भारतीय टीम के कप्तान कौन है? तो याद रखिएगा दोस्तों वो है Virat Kohli. Okay, next, who appointed as the brand ambassador of Himalayan Men, note कर लीजिएगा ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और स्टार मार्क लगा लीजिएगा। हिमालय मेन के रूप में brand ambassador किसे नियुक्त किया गया है दोस्तों? तो यहाँ पे दो लोगों को नॉमिनेट किया गया था और दोनों को ही बनाया गया है यहाँ पे, दोनों ही इंडियन क्रिकेट टीम के ये खिलाड़ी हैं। जी हाँ, एक है विराट कोहली जो कि भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान हैं और दूसरे हैं ऋषभ पंत। नोट कर लीजिएगा, जी हाँ दोस्तों नोट कर लीजिएगा, ऋषभ पंत जो है भारतीय क्रिकेट टीम के अभी विकेट कीपर भी हैं। क्वेश्चन नंबर दोस्तों next, who appointed as the brand ambassador for the Lloyd. Lloyd जो है दोस्तों ये एक एसी जो आप लोग घर में यूज करते हैं, एसी है ना, एसी की कंपनी है, इसकी इलेक्ट्रॉनिक कंपनी है कह सकते हैं। टीवी भी आता है इसका, इसका फ्रिज भी आता है, है ना, जितने भी इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम है वो सारी चीज़ें बनाती है ये कंपनी लॉयड। तो लॉयड के brand ambassador किसे बनाया गया है?
बिल्कुल याद रखिएगा, आंसर हमारा होगा रणदीप सिंह और दीपिका पादुकोण को। ठीक है, रणबीर सिंह और दीपिका पादुकोण को, दोनों ही अभी हाल ही में इन्होंने अपनी एक दूसरे से शादी की है। ठीक है, और अच्छे कपल हैं और इनकी मोस्ट जो बेस्ट फिल्म है इनकी, जो अभी इनको अवार्ड भी दिया गया था, उसका नाम जल्दी से नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। जी हाँ, ये अपने साथ तो बहुत सारे सुपरहिट फिल्म दे चुके हैं लोग, लेकिन जो फेमस अभी लेटेस्ट था फिल्म, उसका नाम यहाँ नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा, जिसके लिए इन लोगों को नेशनल अवार्ड भी दिया जा चुका है। अगला दोस्तों, स्वस्थ इम्यून इंडिया कैंपेन, नोट कर लीजिएगा, स्वस्थ इम्यूनाइज्ड इंडिया कैंपेन के brand ambassador किसे बनाया गया है? तो ये भारत सरकार के द्वारा चलाया गया एक कैंपेन है दोस्तों। इसके लिए brand ambassador नियुक्त किया गया है एक्ट्रेस करीना कपूर खान को। नोट कर लीजिएगा, करीना कपूर को यहाँ पे यहाँ पे क्या किया गया है तो स्वस्थ इम्यूनाइज्ड इंडिया कैंपेन को यहाँ पे brand ambassador इन्होंने इसको नियुक्त किया है। ठीक है, ये भी एक बॉलीवुड की एक्ट्रेस है करीना कपूर खान। ठीक है, जो कि सैफ अली खान से इन्होंने अभी हाल ही में शादी भी की थी। नेक्स्ट दोस्तों, who appointed as the brand ambassador of Denver, note कर लीजिएगा, ये भी एक कंपनी है डेनवर। ठीक है, और इसकी बहुत सारी चीज़ों में इसका प्रोडक्शन है दोस्तों। ये एक ऐसी कंपनी है, लिमिटेड कंपनी है, जो कि आपके लिए टी शर्ट्स भी बनाती है, आपके लिए परफ्यूम भी बनाती है। ठीक है, तो आप लोग इसके लिए brand ambassador किसे नियुक्त किया गया है ये बताएं। डेनिवर के लिए दोस्तों यहाँ पे brand ambassador बनाया गया है दोस्तों महेश बाबू को। महेश बाबू कौन है? तो ये साउथ इंडियन मूवी के एक बहुत ही सुपरस्टार हीरो हैं, मतलब सुपरस्टार हैं, एक्टर हैं वहाँ के महेश बाबू। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है दोस्तों यहाँ पे कि who appointed as the brand ambassador of mobile premier league. MPL का आप लोगों ने नाम सुना ही होगा, आप लोग मोबाइल में खेलते भी होंगे अगर एमपीएल गेम वगैरह। ठीक है, तो मोबाइल प्रीमियर लीग के brand ambassador किसे नियुक्त किया गया है? बिल्कुल याद रखिएगा दोस्तों, ये है विराट कोहली, जो कि भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान हैं, इनको बनाया गया है एमपीएल का brand ambassador. नेक्स्ट दोस्तों, who appointed brand ambassador for the clean India mission. चलिए आंसर कीजिएगा दोस्तों, और वीडियो कैसा लग रहा है कमेंट करके जरूर बताइएगा और शेयर जरूर कर दीजिएगा अपने दोस्तों ग्रुप में, है ना। क्लीन इंडिया मिशन के लिए जो brand ambassador नियुक्त किए गए हैं दोस्तों वो है पीवी सिंधु और साक्षी मलिक। ठीक है, नाम याद रखिएगा, PV Sindhu and the Sakshi Malik. Okay next, अभी दोस्तों पेप्सिको कुरकुरे के लिए, है ना, पेप्सिको कंपनी है, उसका एक ब्रांड है कुरकुरे। ठीक है, तो उसके लिए brand ambassador कौन नियुक्त किया गया है? जल्दी से आंसर करेंगे, इंपॉर्टेंट है और स्टार मार्क लगा लीजिएगा। ऐसे प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। अगर आप बैंकिंग की तैयारी कर रहे हैं तो खासकर वो छात्र जरूर इंपॉर्टेंट स्टार मार्क सारे लगा लेंगे। एसएससी की जो तैयारी कर रहे हैं वो भी छात्र, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन brand ambassador से एग्जाम में पूछता है और इनफैक्ट सीईओ से भी रिलेटेड क्वेश्चन एग्जाम में पूछते हैं। तो मैं सीईओ का भी एक दे दूंगा लिस्ट आपको, है ना।
नेक्स्ट है दोस्तों आंसर है इसका दोस्तों Taapsee Pannu is the right answer. Note कर लीजिएगा, Taapsee Pannu is the right answer. PepsiCo Kurkure का brand ambassador इनको नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पे भारत मैट्रिमोनी, जी हाँ भारत मैट्रिमोनी कंपनी का यहाँ brand ambassador किससे नियुक्त किया गया है? भारत मैट्रिमोनी दोस्तों एक कंपनी है जो कि शादियाँ करवाती है। जी हाँ, जैसे कि शादी डॉट कॉम हो गया है ना, तो उसी तरह ये भारत मैट्रिमोनी डॉट कॉम है, ठीक है। तो इसके brand ambassador कौन बने हैं, ठीक है, तो ये जोड़े बनवाते हैं ऑनलाइन, तो यहाँ पे इनके brand ambassador कौन है ये हमें बताएंगे जल्दी से। बिल्कुल, अगर आप उत्तर कर रहे हैं दोस्तों यहाँ पे नोट कर लीजिएगा, Mahendra Singh Dhoni is the right answer. जी हाँ, महेंद्र सिंह धोनी को बनाया गया है भारत मैट्रिमोनी का brand ambassador. ओके, नेक्स्ट दोस्तों एक क्वेश्चन और है यहाँ पे कि अपोलो टायर्स के brand ambassador किसे नियुक्त किए गए हैं? अपोलो टायर्स जो टायर की कंपनी है, ठीक है, जो कि ट्रक्स, बसेस और गाड़ियों के ये क्या तो टायर बनाती है, तो अपोलो टायर्स के brand ambassador कौन है? बिल्कुल याद रखिएगा, आंसर हमारा हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे इट्स अ सचिन तेंदुलकर। जी हाँ, भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान भी रह चुके हैं और अगर देखा जाए क्रिकेट के तो गॉड भी कहे जाते हैं ये सचिन तेंदुलकर, नाम याद रखिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन, योनो जो आप एस बी आई योनो का यूज़ करते हैं फॉर द नेट बैंकिंग के लिए अपने मोबाइल में, एक एप्लीकेशन है ये, है ना, जो कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया जो हमारा बैंक है उसका एक ऑनलाइन एप्लीकेशन है ये, जिसके थ्रू आप नेट बैंकिंग का यूज़ कर सके, आप अपने डेटाज पता कर सकते हैं कितने आपके पास पैसे हैं, या फिर आप नेट बैंकिंग के थ्रू पैसे किसी को भेज सकते हैं। उसी तरह का ये एप्लीकेशन है। तो इसके लिए brand ambassador किसे नियुक्त किया गया है? बिल्कुल याद रखिएगा दोस्तों, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। जी हाँ, यहाँ पे स्वप्ना बर्मन को बनाया है इन्होंने, क्या तो brand ambassador for the YONO, ठीक है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पे कि who appointed as the brand ambassador for the Maruti Suzuki Arena. तो मारुति सुजुकी का तो आप लोग नाम बचपन से ही सुनते आ रहे होंगे। तो मारुति मारुति सुजुकी का जो brand ambassador यहाँ पे बनाया गया है उनके आउटलेट्स के लिए, बिल्कुल याद रखिएगा उनका नाम है वरुण धवन। जी हाँ, ये भी एक बॉलीवुड के हमारे स्टार हैं, ठीक है, नए कलाकार हैं और इनकी भी अच्छी खासी मूवी आ चुकी है। तो वरुण धवन आप लोग को नाम याद होगा, ठीक है। अभी इन्होंने हाल ही में एक फिल्म की थी जुड़वा, बहुत ही फेमस हुई थी, ठीक है, रीमेक था सलमान खान की फिल्म जुड़वा का। तो वरुण धवन यहाँ पे आंसर होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर कीजिएगा जल्दी से, जो भी लोग जानते हैं यहाँ पे डिश टीवी के brand ambassador का नाम क्या है, बिल्कुल याद रखिएगा दोस्तों रणवीर सिंह। नोट कर लीजिएगा, Ranveer Singh is the right answer. Okay, अगला क्वेश्चन ओके, 25 यहाँ पे कवर अप हो चुके हैं दोस्तों यहाँ पे टोटल क्वेश्चन। तो आप लोगों ने कितने उत्तर सही किए इन 25 में, ये कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। वीडियो कैसा लगा और ऐसे वीडियोज़ अगर आपको चाहिए तो भी आप कमेंट करेंगे और इसको शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के ग्रुप में। ओके, तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं शाम को 8 बजे मॉक टेस्ट में, जो कि आपके लिए भी इंपॉर्टेंट है और जो भी छात्र ESI का फॉर्म भरे हैं या फिर स्टेनो ASI का फॉर्म भरे हैं उनके लिए भी इंपॉर्टेंट है। ओके, तो आशा करते हैं कि शाम को 8 बजे आप लोग क्विज जरूर अटेंड करेंगे। बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना और अपने परिवार का।